हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ITI Target में स्वागत है। पिछली वीडियो में मैंने टूल्स क्या होते हैं, टूल्स कितने प्रकार के होते हैं, सिंपल मेजरिंग टूल्स क्या होते हैं, इसके बारे में बताया था। यदि आपने हमारी पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो आप उसे देख लें। आज हम आपको Steel rule के बारे में डिटेल जानकारी देंगे। आइए देखते हैं ये वीडियो देखने के बाद आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा। आज आप सीखेंगे Steel rule क्या होती है और कैसी दिखती है, Steel rule का अल्पतमांक कितना होता है, Steel rule किस मटेरियल से बनी होती है, Steel rule कितने Types की होती है, Steel rule के उपयोग क्या हैं और Steel rule के उपयोग में क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए। आइए सबसे पहले हम यह जानेंगे कि Steel rule क्या होती है। Steel rule एक साधारण माप लेने वाला हैंड टूल है जिसका प्रयोग जॉब की रेखीय माप यानी कि लीनियर मेजरमेंट के लिए किया जाता है। इस पर एक तरफ इंच और दूसरी साइड सेंटीमीटर के निशान अंकित रहते हैं। अल्पतमांक या लीस्ट काउंट क्या होता है? किसी मापन यंत्र द्वारा जिस अधिकतम शुद्धता से मापन किया जा सकता है उसे उस यंत्र का लीस्ट काउंट या अल्पतमांक कहते हैं। Steel rule का least count one by sixty four inch या मीट्रिक प्रणाली में वन बाई टू मिलीमीटर यानी कि जीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर होता है। इसका मतलब Steel rule से कम से कम पॉइंट फाइव मिलीमीटर की माप ली जा सकती है। Steel rule स्प्रिंग स्टील या स्टेनलेस स्टील की बनी होती है। Steel rule डेढ़ सौ एम एम, तीन सौ एम एम, छः सौ एम एम तथा बारह सौ मिलीमीटर लंबाई तक मिलते हैं। अब हम ये जानेंगे कि Steel rule कितने प्रकार के होते हैं। Steel rule मुख्य रूप से दस प्रकार के होते हैं। Standard steel rule, flexible rule, narrow rule, hook rule, shrink rule, short rule, caliper rule, steel tape rule, key sheet rule और canvas tape rule. Number one, standard steel rule. यह एक प्रकार का साधारण Steel rule होता है। इसके द्वारा पॉइंट फाइव मिलीमीटर तक माप ली जा सकती है। ये प्रायः पंद्रह सेंटीमीटर से एक सौ बीस सेंटीमीटर तक लंबाई में मिलते हैं। वर्कशॉप में पंद्रह सेंटीमीटर और तीस सेंटीमीटर साइज वाले Steel rule बहुत अधिक प्रयोग किए जाते हैं। नंबर दो, flexible rule.
इसे स्प्रिंग स्टील की पतली पत्ती से बनाया जाता है, इसलिए इसमें लचकपन अधिक होता है। इसका अधिकतर प्रयोग कर्व्ड आकृति वाले कार्यों की माप लेने के लिए किया जाता है। ये प्राय 15 सेंटीमीटर लंबाई के मिलते हैं। Number third, narrow rule. Narrow rule की चौड़ाई स्टैंडर्ड Steel rule की अपेक्षा कम होती है। इसकी चौड़ाई लगभग पाँच मिलीमीटर होती है। इसका प्रयोग स्लॉट या ग्रूव की माप लेने के लिए किया जाता है। ये लगभग 30 सेंटीमीटर लंबाई में मिलते हैं। Number four, hook rule. जैसा कि इसके नाम से क्लियर है, इसकी एक सिरे पर हुक लगी हुई होती है। हुक की सहायता से सुराख या पाइप के किनारों को आसानी से नापा जा सकता है। इसका प्रयोग इनसाइड कैलिपर और डिवाइडर पर साइज सेट करने के लिए भी किया जाता है। hook rule ज़्यादातर 30 सेंटीमीटर लंबाई में मिलते हैं। Number five, shrink rule. Shrink rule के इंच या सेंटीमीटर वाले निशान स्टैंडर्ड इंच या सेंटीमीटर से कुछ बड़े होते हैं। श्रिंक रूल का प्रयोग ज़्यादातर पैटर्न मेकर के द्वारा किया जाता है। फाउंड्री शॉप में पैटर्न के द्वारा सांचा तैयार किया जाता है और जब उसमें धातु पिघलाकर डाली जाती है तो ठंडी होने पर सिकुड़ जाती है। कास्ट किया हुआ पार्ट साइज का बने, इसलिए पैटर्न पहले ही बड़े बनाए जाते हैं। यही कारण है कि श्रिंक रूल का इंच या सेंटीमीटर वास्तविक इंच या सेंटीमीटर से बड़ा होता है। श्रिंक रूल के ऊपर श्रिंक अलाउंस लिखा हुआ होता है। Next number six, short rule. Short rule छोटे छोटे रूलों का एक सेट होता है। इसके द्वारा ग्रूव या स्लॉट का माप नापा जाता है। इसके एक सेट में 5 मिलीमीटर, 10 मिलीमीटर, 12.5 मिलीमीटर, 20 मिलीमीटर और 25 मिलीमीटर माप के रूल होते हैं। इस सेट में छोटे छोटे रूलों को पकड़ने के लिए एक रूल होल्डर भी होता है। शॉर्ट रूल का प्रयोग ग्रूव या स्लॉट की माप लेने में किया जाता है। Number seven, caliper rule. Caliper rule vernier calipers की तरह एक स्लाइडिंग रूल होता है। इसमें कैलिपर की तरह जॉ होते हैं। इसके द्वारा जॉब के अंदर, जॉब के बाहर का साइज आसानी से नापा जा सकता है।
Number eight, steel tape rule. यह एक प्रकार का flexible rule होता है जो कि गोल आकार के डब्बे में फिट रहता है। स्टील टेप रूल छः फीट या दो मीटर की लंबाई में मिलते हैं। इसका ज़्यादातर प्रयोग टेढ़ी मेढ़ी सतहों की माप लेने के लिए किया जाता है। वर्कशॉप में इसका प्रयोग अधिकतर किया जाता है। Number nine, key sheet rule. Key sheet rule का आकार एंगल आयरन की तरह होता है। इसका अधिकतर प्रयोग कर्व्ड आकार के कार्यों पर लंबाई में समांतर रेखाएँ खींचने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग शाफ्ट पर कीवे की मार्किंग करने के लिए भी किया जाता है। नंबर दस, canvas tape rule. Canvas tape rule का प्रयोग अधिक लंबाई नापने के लिए किया जाता है। ये लंबे कैनवास टेप से बनी होती है, जिसे एक स्टील या प्लास्टिक के बॉक्स में रोल कर दिया जाता है। इसमें एक रिंग होती है जिसे पकड़कर बाहर खींचने पर टैप बाहर निकलता है। इसमें एक हैंडल होता है जिसके द्वारा टैप को उपयोग करने के बाद रोल कर लिया जाता है। ये मार्केट में 50 से 100 मीटर लंबाई में मिलते हैं। इनका ज़्यादातर प्रयोग सड़क आदि की लंबाई मापने के लिए किया जाता है। आइए अब जानते हैं Steel rule के उपयोग क्या-क्या हैं। Steel rule के द्वारा जॉब की कोई भी रेखीय माप यानी कि लीनियर मेजरमेंट ले सकते हैं। Steel rule के द्वारा Steel rule की माप को divider, outlet caliper, outside caliper, inside caliper आदि पर ट्रांसफ़र किया जाता है। आइए अब हम आपको बताएँगे कि Steel rule के उपयोग करते समय हमें क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। Steel rule को कभी भी कटिंग टूल्स या मार्किंग टूल्स के साथ मिलाकर नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से Steel rule डैमेज हो सकती है। Steel rule को कभी भी पेचकस की तरह यूज नहीं करना चाहिए।
ऐसा करने से Steel rule के किनारे डैमेज हो सकते हैं। Steel rule को प्रयोग करने से पहले तथा प्रयोग करने के बाद अच्छी तरह से साफ कर देना चाहिए। Steel rule को समय-समय पर हल्का तेल लगाते रहना चाहिए। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इसी तरह की ITI से रिलेटेड और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी वीडियो जल्द से जल्द आप तक पहुंचे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.